तो सबसे पहले सालाम ऑलेकुम और आज हम अन्बॉक्स करने वाले हैं एक की ना की ओपी 522 को तो अब चर्ट करता है तो सबसे पहले हम अपने बॉक्स को आपिन करेंगे और पिर हमें सिर्फ और सिर्फ फ्लैसलाइट देखने के लिए मिल जाती है और इसके पर हमें कवर वि कर लेता है तो सबसे पहले इस फ्लैश लाइट के अंदर जो एक खासित है वह यह है कि आपको सेंसर देखने के लिए जाएगा सबसे तो यह कवरें सेंसर इसका मैं काम बताता हूं क्या है और आप सकते हैं यह देख सकते हैं यह अब यह बाउंस करवाने के लिए काट दिया हुए और यह मतलब इंटेंसिटी आपको थोड़ी कम करनी है लाइट की तो उसके लिए दिया है इस तो अब और चीज लोकर चार्जर लेकिन सभी काम करता है अच्छा जो है बहुत अच्छी दीविये के आप मतलब पैंसिल और गयरा तो उसको भी चार्ज कर सकते हैं अब तरीक जो तरह हो सकता है तो इसको सकती है तो इसका नहीं पता चल जाएंगा आपको बैटरी कुल गई है या कितनी चाइडंग जाए है तो यब जाए है और यहाँ गैज़ा हमारे सेल तो भई अच्छा इसके नदे एक और चीज़ है इधर प्लस माइनस कर दीव है कि आप मतलब सभी सेल लगाने तो यह जगा प्लस कहलाती है और यह जगा माइनस मतलब नूडल फेस जो होता है तो इधर आप क्यों लगाएंगे सेल आपने ख्याल लगना सेल लगाते हैं वरना अब इसके पर एक और दफा क्लिक करेंगे तो इसके नमातब लाइट जल जाएगी अधीरे में आगर आपको नहीं दिख रहा हो तो उसके लिए अच्छा फैर यह जो बटन है यह मतलब चेक करने के लिए कि आपकी प्लेश राइट काम कर रही है नहीं कर रही है आप चेक क आपको बताता हूं कि यह क्या काम करने सही है तो और यह स्लेक्ट करने के लिए चीज़ है कि मतलब इंटेंसिटी कितनी कम करनी है बढ़ानी है अच्छे जितने ज्यादा मतलब आप जो है 128 है ना अभी आप देख सकते हैं तो यह सबसे कम पावर है मतलब जितना जादा पार पास वन बावर इसकी सबसे जादा मलब सबसे जादा इंटेंसिटी है तो अब जो है यह आप देख सकते हैं इधर हमें दिया भी लॉक का और अनलोक का सही है तो यह माउंट आप कैमरे के पर ऐसे लगा सकते हैं इसको अच्छा अब मैं आपको बताया था कि स्लेव ब बाई म हैं आपको बताँगे तो भइ स्लेव बन का जो काम है वह यह है कि जब भी आप अपने कैमरे से flash fire करें मतलब आप कहीं इसको रख दें और मतलब आप अपने camera से flash fire करें जो flash के अंदर inbuilt है उसको आप जो fire करेंगे तो यह इदर से flash fire कर देगा तो अगर आपके समझ नहीं आए तो मैं अभी आपको करके दिखाता हूं तो अब यह आगे हमारे camera से यह आप अब देख सकते हैं इसका मैं साइट पर करते हूं बहुत जादर समान हो रहा है हमारा से तो अब यह हमारा से camera और यह flash light है अब हम camera की flash light को on करते हैं सही है तो अब आप यह देख सकते हैं हमने तो अब आप देख सकते हैं यह देखें इधर camera में flash light जल लिए और फिर इधर से भी flash तो यह काम है slave 1 और slave 2 का सही है अच्छा slave 1 और slave 2 में फर्क है तो slave 1 जो है उसके अंदर क्या होता है जब भी आपकी camera से जरा flash fire होगी तो फॉरन से flash fire कर देगा यह flash लेकिन slave 2 में क्या होता है जब आपका camera focus करने के लिए flash light मारता है जरा सी मतलब flash fire करता है उसके बाद तस्विर खिशती है तो वह जो focus पर इस्तमाल करें सही है इससे क्या होगा जब आपका camera सही तरीके से full flash fire करेगा तो फिर flash light जो है यह भी fire कर देखिए और पिर इस तरीके से जो है आपकी तस्विर मतलब अच्छी आईगी और flash light भी अच्छी तरीके से काम करेगी तो अब आप समझ गए तो अच्छे एक और चीज़े बहुत सारे लोग क्या गलती करते हैं कि आपने camera को पर लगा दी अच्छे मैं आपको यह पहले यह बता रहे ता हूं कि camera को यह लगती कैसे आपको यह देखना है सबसे पहले यह लॉक लिखा हुए सभी है सबसे पहले इसको unlock करना है सभी है पर गुमाने इसको उसके बाद आप यह मांट देख रहे हैं सही है मांट दिख रहा है इसके उपर यह जगा जो है सही है यह आपकी स्क्रीन वाली जो साइड है वह आपकी तरफ होनी चाहिए इसको यह आप इसके पर रखेंगे और फिर यह पीछे की तरफ प्रेस करने आपकी ना कैम रेको कुछ होगा अगर आप फ्लेशलेट से भी पकड़ लाता है यह तो इस तरीके से काम अच्छा मैं जो बात कर रहा था है कि बहुत साड़ लोग क्या गलती करते हैं बहुत साड़ लोग गलती है कि आप तस्वीर की चाहिए ना डारेक अबजेक्ट पर म मतलब अलग अलग तरीक हैं इस बारे में अगली वीडियो में बात करेंगे तो बस इतना आप ख्याल रखें के डायरेक्ट अपने मतलब अब्जेक्ट पर लाइट नहीं वा रहे हैं तो मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए बाए ओके अला फिस